So Indian economy on the eve of independence, इस चैप्टर को अपन यहाँ पे कंप्लीट करें। सो, दो टॉपिक बच्चों अपन ऑलरेडी इस चैप्टर के कंप्लीट कर चुके हैं। एक अपन ने फीचर्स के बारे में बात करी थी और उससे पहले अपन ने कॉलोनियल एक्सप्लॉयटेशन के बारे में बात करी थी। आज के इस वीडियो के अंदर अपन स्पेसिफिकली एग्रीकल्चर को टारगेट करने वाले हैं, यानी कि हमारा जो आज का टॉपिक है it is agricultural sector on the eve of independence. Independence से पहले एग्रीकल्चरल सेक्टर किस तरीके का था, इसको अपन यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले hello everyone, this is me Ayushi and I welcome you to Scoreshala. अब देखो बच्चों, अपन आते हैं अपने अपने टॉपिक के ऊपर। देखो एग्रीकल्चर की अगर अपन बात करें तो समवॉट थोड़ा बहुत आइडिया तो मैंने आपको पहले वाले वीडियोस में दे दिया था कि एग्रीकल्चर हमारा किस तरीके का था। टोटल पॉपुलेशन में से न जाने मतलब मोर देन हाफ जो पॉपुलेशन थी, 72% पॉपुलेशन, वो किस पे डिपेंडेंट थी? वो एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई थी, ये हमको पता है। लेकिन एग्रीकल्चर का जो कंट्रीब्यूशन था जीडीपी में वो सिर्फ 50% था, है ना। अब यही चीज अपने आप में एक बैकवर्डनेस शो करती है। अब अगर अपन स्पेसिफिकली बात करें अपने प्रोडक्शन की, तो अपना प्रोडक्शन बहुत ज्यादा लो था और साथ ही में प्रोडक्टिविटी भी बहुत ज्यादा लो थी। अब आप ये बोलोगे कि प्रोडक्शन में और प्रोडक्टिविटी में डिफरेंस क्या है, तो मैं आपको बताती हूँ। देखो प्रोडक्शन क्या होता है ना बच्चों, जो ओवरऑल आउटपुट होता है हम अपना, वो होता है प्रोडक्शन। और प्रोडक्टिविटी क्या होती है? पर हेक्टर जो हमारा आउटपुट होता है। मैं समझाती हूँ। देखो सपोज करो कि ये मेरी जमीन है, ठीक है। अब इस पूरी जमीन पे जो प्रोडक्शन होगा, मतलब इस पूरी जमीन का जो आउटपुट निकल के आएगा मेरे पास में, जो भी कल्टीवेशन इस पूरी जमीन का निकल के आएगा, वो होगा मेरे लिए प्रोडक्शन, करेक्ट। अब इस जमीन का अगर सिर्फ और सिर्फ वन हेक्टर में देखूं, ठीक है, सिर्फ वन हेक्टर में देखूं और इस हेक्टर पे कितना मैं प्रोड्यूस कर रही हूं, तो ये मेरा क्या कहलाता है, इसको मैं कहती हूँ प्रोडक्टिविटी। सो प्रोडक्शन भी बहुत लो था और प्रोडक्टिविटी भी उस टाइम पे बहुत ज्यादा लो थी। I hope it's clear to you all. पहला हमारा जो टॉपिक, मतलब पहला हमारा जो पॉइंट है इस टॉपिक का, वो यही है कि low production and productivity. Production भी लो था और प्रोडक्टिविटी भी लो थी। अब इस टेबल के थ्रू आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक तरफ अपन अपन ने प्रोडक्टिविटी ले लिया और दूसरी तरफ अपन ने प्रोडक्शन ले लिया है, ठीक है। 1947 के अंदर है ना, केजी पर हेक्टर कितना था वीट का, 660। वहीं पे 2018-19 के अंदर इट गोज टू 3408, ठीक है। फिर उसके बाद में राइस का देख लीजिए और वही 2018-19 के अंदर आप देख लीजिए। अब अपन बात करें अगर प्रोडक्शन की, तो प्रोडक्शन देख लीजिए आप in lakh tons of wheat, it it is 64 lakh, और यहाँ पे 2018 के अंदर और 19 के अंदर इट इज 991। फिर राइस का देखिए तो इट्स 220 और यहाँ पे अगर अपन देखें तो 1156। ओके, सो आपको ये चीज अभी आपको ये गौर करनी है कि इतना ये जो प्रोडक्शन है और ये जो प्रोडक्टिविटी है ये कितनी लो थी उस टाइम पे, है कि नहीं। So production and productivity of the wheat and rice, a comparison between the levels of 1947 and 2018-19.
चलिए फिर अपन यहाँ पे नेक्स्ट जो इसका पॉइंट है वो ये है कि हाई डिग्री ऑफ इंडिपेंडेंस। पहला पॉइंट क्या था? Low productivity and low production, this is your first point. दूसरे पॉइंट को अपन देखते हैं। दूसरा पॉइंट आपका कहता है हाई डिग्री ऑफ अनसर्टेनिटी। अब अनसर्टेनिटी किस चीज की? देखो हमको ये पता है कि हमारा एग्रीकल्चर जो है वो पूरी की मतलब पूरी तरीके से किस पर डिपेंडेंट रहता है? रेनफॉल पे, है ना। अब रेनफॉल पे क्योंकि हम पूरी तरीके से डिपेंडेंट थे उस टाइम के अंदर, हमारे पास में कोई और मींस ऑफ इरिगेशन तो था नहीं, कोई कुएं नहीं थे, कोई कैनाल्स नहीं थे, कुछ किसी भी तरीके की जो ट्यूबवेल्स वगैरह होती हैं वो सारी चीजें थी नहीं। हमारा पूरा का पूरा जो खेती बाड़ी थी वो डिपेंड करती थी बारिश पे। अब आपको भी पता है रेनफॉल कितनी अनसर्टेन होती है, किसी साल तो बहुत ज्यादा हो जाती है, किसी साल बिल्कुल नहीं होती है। जिस साल बहुत ज्यादा लिमिट से भी काफी ज्यादा हो जाती है उस साल भी फसलें खराब हो जाती हैं, और जिस साल बिल्कुल ही नहीं होती उस साल भी फसल खराब हो जाती है। तो अनसर्टेनिटी की जो डिग्री थी ना वो बहुत ज्यादा थी, और अनसर्टेनिटी के अंदर अपन यहाँ पे बात कर रहे हैं rainfall, we are talking about the rainfall over here. अब यहाँ पे जो आ, मतलब जो भी यहाँ पे ब्रिटिशर्स थे उन्होंने कभी भी कैनाल्स पे, कुएं कुएं बनाने पे, वेल्स वगैरह, इन सब चीजों पे कभी ध्यान नहीं दिया था। तो अगर अपन एग्रीकल्चर की बात कर रहे हैं तो पहला पॉइंट हमने देख लिया लो प्रोडक्शन एंड प्रोडक्टिविटी, दूसरा पॉइंट हमने देख लिया हाई डिग्री ऑफ अनसर्टेनिटी, ठीक है, अनसर्टेनिटी थी बहुत ज्यादा। थर्ड पॉइंट अपन यहाँ पे बात करते हैं डोमिनेंस ऑफ सबसिस्टेंस फार्मिंग। अब सबसिस्टेंस फार्मिंग क्या होती है? देखो मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूंगी कि जो फार्मिंग होती है ना बच्चों वो दो तरीके की होती है, एक होती है सबसिस्टेंस फार्मिंग और दूसरी होती है कमर्शियल फार्मिंग। सबसिस्टेंस फार्मिंग वो फार्मिंग होती है जिसके अंदर परिवार अपना पेट भरने के लिए फार्मिंग करता है, यानी कि जितना उसका परिवार खा सके वो उतना कल्टीवेशन कर रहा है। कमर्शियल फार्मिंग वो फार्मिंग होती है जिसके अंदर जो फार्मर है वो मार्केट में बेचने के लिए खेतीबाड़ी कर रहा है, है ना, कमर्शियलाइजेशन के लिए वो खेतीबाड़ी कर रहा है, यहाँ पे वो जो फसल उगा रहा है वो मार्केट में बेचने के लिए उगा रहा है और उससे वो पैसे कमाएगा, तो इसको अपन कहते हैं कमर्शियलाइजेशन। और सबसिस्टेंस यानी कि वो खेती इसलिए कर रहा है ताकि वो खुद का पेट भर सके और अपने परिवार का पेट भर सके उस अनाज से, ठीक है। तो यहाँ पे डोमिनेंस ऑफ सबसिस्टेंस फार्मिंग उस टाइम पे क्या था कि लोग सिर्फ अपने घर का, अपने घर परिवार का पेट भरने तक के लिए ही खेतीबाड़ी करते थे, पैसे कमाने के लिए खेतीबाड़ी नहीं करते थे। कमर्शियलाइजेशन की बहुत ज्यादा कमी थी उस टाइम पे। Okay, so subsistence farming is a farm is a form of farming in which the crops are produced. ये एक ऐसे तरीके की फार्मिंग है जिसके अंदर क्रॉप्स प्रोड्यूस होती है to provide for the basic needs of the family, जिससे कि परिवार की जो बेसिक जरूरतें हैं वो फुलफिल हो सकें। ठीक है, तीन पॉइंट आई होप आपको अभी तक समझ में आ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं। Fourth is gulf between the owner of the soil and the tillers of the soil. Owner of the soil कौन हो गए?
जो उस जमीन के मालिक हो गए जमींदार, टिलर्स ऑफ द सॉइल कौन हो गए? जो कि उस जमीन पे काम कर रहे हैं। अब इन दोनों के बीच में बहुत ज्यादा गैप था। कैसे कि जो मेहनत कर रहा है उसको तो बहुत ही कम मिलता था और जो बिल्कुल मेहनत नहीं कर रहा सबसे ज्यादा पोर्शन ही उसको मिलता था। तो इन दोनों के बीच में बहुत गल्फ था, बहुत ही ज्यादा गैप था, बहुत ही ज्यादा झगड़ा था, है ना, कि जो सबसे ज्यादा मेहनत कर रहा है, जो पूरी जमीन पर मेहनत कर रहा है, मतलब अपना खून पसीना एक कर रहा है, उसको तो मिल रहा है बिल्कुल जीरो, ना के बराबर, मिनिमम बेयर वेजेस, और जो कुछ नहीं कर रहा है, सिर्फ उसका मालिक, मालिक है उस जमीन का, उसको मिल रहा है सबसे ज्यादा। So there was a gulf between tillers of soil and the owners of soil. फिर अपन यहाँ पे फिफ्थ जो पॉइंट है उसके बारे में बात करते हैं, स्मॉल एंड फ्रेगमेंटेड होल्डिंग्स। अब होल्डिंग्स किसकी? ऑफ लैंड्स, ठीक है। यहाँ पे हम किस बारे में बात कर रहे हैं कि जो जमीन होती थी ना वो बहुत ही छोटी-छोटी होती थी और फ्रेगमेंटेड होती थी। फ्रेगमेंटेड का होने का मतलब है बच्चों बिखरी हुई। जैसे सपोज करो कि आज मेरे पास में चार जमीन है, ठीक है, तो अगर मेरे पास में चार जमीन है, छोटी-छोटी जमीन है और फ्रेगमेंटेड है, तो इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब ये है कि मेरी एक जमीन यहाँ होगी, एक जमीन यहाँ होगी, एक यहाँ होगी और एक सपोज यहाँ होगी, ठीक है। अब अगर मेरी ऐसे टुकड़ों में ऐसे जमीन बिखरी हुई है तो मेरी कॉस्ट ज्यादा आएगी, ट्रैवलिंग की कॉस्ट ज्यादा आएगी। पहले मैं यहाँ पे खेती बाड़ी करूंगी, यहाँ की मिट्टी में उपजाऊ करूंगी, जो भी करना है मुझे यहाँ पे, मैं अपने बीज बीज डालूंगी, यहाँ पे करूंगी, फिर मैं यहाँ से ट्रैवल करके यहाँ जाऊंगी, यहाँ पे फिर सेम प्रोसेस करूंगी, फिर मैं यहाँ ट्रैवल करूंगी, फिर मैं यहाँ, तो इस, फिर मैं यहाँ, तो मेरी जो कॉस्ट है वो बहुत ज्यादा जाएगी, क्योंकि एक तो स्मॉल होल्डिंग्स हैं और फिर दूसरी चीज फ्रेगमेंटेड है, बिखरी हुई है। यही अगर मेरे पास में एक ही जमीन हो और उस जमीन का एरिया इन चारों के बराबर का हो तो मेरी कॉस्ट यहाँ पे कम आएगी। कैसे? एक तो मेरी ट्रैवलिंग कॉस्ट घट गई और अब मेरे को जो भी करना है वो इसी जमीन पे करना है, है ना। तो यहाँ पे इस जो एक और मतलब यहाँ पे जिस पॉइंट के बारे में अपन बात कर रहे हैं, it's a small and fragmented holdings of lands, ठीक है। I hope ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो उस टाइम पे छोटी-छोटी जमीन थी और वो भी टुकड़ों में बिखरी हुई थी। चलो आगे अपन देखते हैं आगे क्या कह रहा है ये six point, land revenue system under the British Raj. अब देखो लैंड रेवेन्यू सिस्टम मैंने आपको इस चैप्टर के जब हमने शुरुआत की थी ना तो मैंने आपको समझाया था कि कौन से लैंड रेवेन्यू सिस्टम की अपन बात करें, तो जमींदारी सिस्टम के बारे में मैंने थोड़ा सा आपको हिंट दिया था, थोड़ा सा समझाया था जमींदारी सिस्टम के बारे में। तो उसके अंदर हम इसी लैंड रेवेन्यू को कलेक्ट करते हैं, मतलब जमींदार कलेक्ट करता था और उसका कुछ पोर्शन सरकार को देता था और बाकी खुद अपने पास में रखता था और बहुत ही मिनिमम बेयर वेजेस किसको देता था, टिलर्स ऑफ सॉइल को देता था। तो इसको ही अपन जमींदारी सिस्टम के नाम से जाना था अपन ने। So land revenue system under the British Raj, the zamindars were recognized as the permanent owners of the soil. अब वो जमीन के मालिक कौन होते थे? जमींदार्स होते थे, ठीक है।
Was to pay a fixed sum to the government as a land revenue. अभी जमींदार को कुछ फिक्स्ड अमाउंट होता था जो कि सरकार को देना होता था as a land revenue. The zamindars were free to extract as much from the tillers of the soil as they could. और वो जितना चाहे उतना ज्यादा काम करवा सकते थे, किससे? वो स्मॉल फार्मर से, उन स्मॉल जो सॉइल के टिलर्स थे ना उनसे, और बदले में उन्हें देते क्या थे? बहुत ही मिनिमम वेजेस। ठीक है, तो क्वांटिटी आप ये देखो कि रेवेन्यू इतना आ रहा है, पैसा इतना आ रहा है, उसमें से इतना तो जा रहा है सिर्फ फार्मर्स को, इतना जा रहा है सरकार को, और इतना बच रहा किसके लिए है? खुद जमींदार के लिए। तो ये एक जमींदारी सिस्टम के नाम से एक सिस्टम जाना गया है जो कि ब्रिटिश राज के टाइम पे चालू किया था, और इसके अंदर सबसे ज्यादा एक्सप्लॉयटेशन होता था जो सॉइल के टिलर्स होते हैं, जो स्मॉल फार्मर्स होते हैं उनका। क्लियर? तो ये हो गया आपका sixth point. The implications of the land revenue system were alarming for the farmers and farming. मतलब जैसे ही ये लगा, जमींदारी सिस्टम लगा, तो इससे सबसे पहले खतरा किसको आया? फार्मर्स को आया और फार्मिंग पे आया। ठीक है, क्योंकि जो जमींदार थे ना वो वो ऐसा भी नहीं है कि चलो ठीक है वो फार्मर्स को कम दे रहे हैं और गवर्नमेंट को भी जितना उसको चाहिए उतना दे रहे हैं, लेकिन अगर अपनी ज़मीन पे भी ध्यान रखें, अपनी ज़मीन की मिट्टी का ध्यान रखें, अपनी क्रॉप्स का ध्यान रखें, तब भी ठीक था। लेकिन जमींदार को इन चीज़ों से कोई मतलब ही नहीं था, वो सिर्फ अपना उनसे रेंट इकट्ठा करते थे, मतलब उनसे वो जितना चाहे उतना ज़मीन पे काम करवाते थे, बदले में थोड़ा सा देते थे, मतलब खूब ही काम करवाते थे, एक्सट्रैक्शन दुनिया भर का करवाते थे उनसे, फार्मर से ज़मीन पे काम खूब करवाते थे, लेकिन उन्हें ना के बराबर पैसे देते थे, और जो उनकी ज़मीन होती थी उसकी क्वालिटी का वो उनको बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि इसको किस तरीके से मुझे वापस से ठीक करना है या नहीं करना है। वो ग्रोथ पे या डेवलपमेंट पे उनका फोकस नहीं था, उनका फोकस सिर्फ इतना था कि उनको किसी भी तरीके से बस पैसे ज़्यादा से ज़्यादा अर्न करने थे। ठीक है, उनका मोटिव ही यही था। तो वो अर्न कर कैसे रहे थे? थोड़ा सा इनको दे रहे थे, एक फिक्स्ड पोर्शन वहां दे रहे थे और सबसे ज्यादा खुद के पास रख रहे थे। ठीक है, तो वो लैंड की डेवलपमेंट या ग्रोथ पे भी उनका फोकस बिल्कुल भी नहीं था। Clear? Now, most importantly, it led to unlimited exploitation of the tillers of the soil by the zamindars. तो सबसे पहली चीज यहाँ पे जमींदारी सिस्टम से हमने क्या सीखी कि एक्सप्लॉयटेशन सबसे ज्यादा हो रहा था टिलर्स ऑफ the soil का, मतलब हमारे जो स्मॉल फार्मर्स थे उनका। Rates of land revenue were frequently raised by the zamindars, which led to frequent eviction of the tillers of the soil. अब क्या होता था कि जैसे ही ये लैंड रेवेन्यू की रेट, तो अब रेट बढ़ जाएगी तो फिर फार्मर्स को ज्यादा पे करना पड़ेगा, तो इस टाइम पे जमींदार क्या करते थे, फार्मर्स को निकाल देते थे। ठीक है, अगर चार काम कर रहे हैं तो दो को रखता था, बाकी दो को निकाल देता था और उन दो पे चार लोगों का काम आ जाता था। ठीक है, तो इस तरीके से एक्सप्लॉयटेशन होता था। Rates of land, uh, land revenue were frequently raised by the zamindars, which led to frequent eviction of the tillers of the soil.
आई होप ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Next is tillers were reduced to the status of landless labourers. अब जो टिलर्स थे, है ना, जो स्मॉल uh, फार्मर्स थे, वो किस नाम से जाने जाते थे, उनको कैसा स्टेटस मिल गया था, लैंडलेस लेबर्स के नाम से। लैंडलेस यानी कि जिनके पास में खुद की जमीन नहीं और लेबर की तरह वो वर्क करे, so they were known as landless labourers. As landless labourers the tillers merely got subsistence wage in kind, ठीक है। अब इनको भी जो ये लेबर की तरह वर्क करते थे ना, इनको भी सबसिस्टेंस मतलब ठीक है खुद के सर्वाइवर के लिए कुछ ना कुछ मिल जाता था इन काइंड, जैसे थोड़ा बहुत अनाज दे दिया बदले में, पैसे ना दे करके, जो जमींदार है उसने इन फार्मर्स को कभी पैसे नहीं दिए तो वो अपने प्रोडक्शन से थोड़ा सा वीट दे दिया या राइस दे दिया, जो भी दे दिया, या फिर कभी इनको घर दे दिया रहने के लिए, पैसे अगर नहीं दे रहे तो, तो if not wages then they pay in kind to them, ठीक है। और इन काइंड का मतलब क्या है, या तो अनाज दे दिया, रहने के लिए जगह दे दिया, फिर कोई सुख सुविधा उनको दे दी, ठीक है। सो आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। So tillers were reduced to the status of land labourers, landless labourers. As landless labourers the tillers merely got subsistence wage in kind, ठीक है। तो टिलर्स को, टिलर्स जो थे, जो फार्मर्स थे, उनको हटा हटा करके वो लैंडलेस लेबरर्स को रख देते थे, जिनके पास में खुद की जमीन नहीं होती थी, ऐसे लेबरर्स को रख देते थे और उनको भी वेजेस देते थे इन काइंड, या फिर कभी कभार दो चार रुपए उनको, दो चार रुपए तो बहुत ज्यादा बता रही हूँ, मतलब बहुत ही कम से कम मिनिमम बेयर वेजेस उनको दे दिया करते थे, ठीक है, इन जमींदारी सिस्टम, ठीक है। चलिए अब अपन यहाँ पे सेवेंथ पॉइंट के बारे में बात करते हैं, which is forced commercialisation of agriculture. देखो मैंने अभी आपको थोड़ी सी देर पहले बताया था कि एग्रीकल्चर दो तरीके का होता है, एक होता है सबसिस्टेंस और एक होता है कमर्शियल, ठीक है, कमर्शियलाइजेशन। तो सबसिस्टेंस के बारे में अपन ने बात कर ली, फिर यहाँ पे बात करते हैं अपन कमर्शियलाइजेशन की। तो बहुत से ऐसे आ, मतलब किसान हुआ करते थे जिनके ऊपर दबाव डाला जाता था कि तुम खेती करो लेकिन फॉर कमर्शियलाइजेशन, ठीक है। और ये दबाव कौन डालते थे, वो खुद का उनका डिसीजन नहीं होता था कि यार मैं मार्केटिंग मतलब मार्केट में अपना बेचूं और खुद प्रॉफिट कमाऊं, नहीं, उनके ऊपर दबाव डाला जाता था, ब्रिटिशर्स पे दबाव डालते थे कि आप कमर्शियलाइजेशन के लिए खेती करो, इंडिगो उगाओ, ठीक है, नील उगाओ, जिससे कि वो दूसरे देशों में उसको सेल आउट करें और खुद का प्रॉफिट कमाएं। मतलब हमारी जमीन, हमारे देश की जमीन, हमारे देश के लोग, पॉपुलेशन हमारे देश की, मेहनत हमारे देश की, फिर भी प्रॉफिट यहाँ कौन कमा रहा है, दूसरे देश के लोग, ठीक है। So this is what you call commercialisation of agriculture. तो यहाँ पे फोर्सफुली जो हमारे फार्मर्स होते थे, कल्टीवेटर्स जो होते थे, उनसे फोर्सफुली फार्मिंग कराई जाती थी, क्रॉप्स की नहीं, लेकिन जैसे इंडिगो की कैश क्रॉप्स की, जिससे कि उनको मुनाफा कमाए वो। So commercialization of agriculture refers to shift of uh, shift from cultivation of self consumption to cultivation for the market. मतलब सेल्फ कंजम्पशन के लिए वो कल्टीवेट नहीं कर पाता कर पाते थे, अब उनको मार्केट के लिए कल्टीवेशन करना पड़ता था। Farmers were forced to shift to commercial crops, commercial crops जैसे कि इंडिगो।
In particular from the conventional subsistence crops. अब सबसिस्टेंस के लिए, खुद का पेट भरने के लिए वो किस किस चीज की खेती करते थे? राइस की, वीट की, लेकिन फोर्सफुली उनसे इंडिगो की खेती कराई जाती थी। इसके पीछे का कारण क्या था? Indigo was required by the textile industry in Britain, क्योंकि इंडिगो की जरूरत पड़ती थी ब्रिटेन के अंदर, इसीलिए ब्रिटिशर्स क्या करते थे, बहुत से फार्मर्स से फोर्सफुली खेती कराते थे कि तुम ये राइस और वीट की मत करो, तुम इंडिगो की करो, ताकि इंडिगो कहाँ पे पहुंचे, as a raw material Britain में पहुंचे, वहां के टेक्सटाइल इंडस्ट्री में पहुंचे। Okay, for dyeing bleaching of the textile. Clear? I hope ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Now next is on the eve of independence, Indian agriculture was both backward as well as stagnant. तो इंडिपेंडेंस से पहले हमारा ये समराइज वर्जन है, ठीक है, जो भी अपन ने अभी तक पढ़ा। सो इंडिपेंडेंस से पहले हमारा जो Agricultural Sector था वो दोनों था, बैकवर्ड भी था, पिछड़ा हुआ भी था, और स्टेगनेंट भी था, मतलब बिल्कुल स्टैटिक था, रुका हुआ था, या फिर ग्रोथ भी थी तो बिल्कुल ना के बराबर ग्रोथ थी, ठीक है, नॉन वाइब्रेंट, बिल्कुल रंगीन नहीं। Now backwardness of agriculture is explained in the terms of the following factors. तो देखो आपके एग्जाम में ना आपसे सिर्फ इतना पूछा जा सकता है कि how Indian agriculture was backward, है ना, in the era of this this, या तो आपको ईयर दे दिया जाएगा या फिर आपको बोल दिया जाएगा On the eve of independence. अगर सिर्फ बैकवर्डनेस के बारे में आपसे पूछा जाए तो ये कुछ पॉइंट्स हैं। स्टेगनेंट्स के बारे में पूछा जाए तो स्टेगनेंट वाले अब आएंगे, तो बैकवर्ड वाले अपन देख लेते हैं। तो कैसे हम बताएंगे कि हमारा एग्रीकल्चरल बिल्कुल बैकवर्ड था, पिछड़ा हुआ था, लो प्रोडक्शन और लो प्रोडक्टिविटी हमारा पहला पॉइंट। दूसरा हाई डिग्री ऑफ अनसर्टेनिटी, हमारा जो हमारा सेकंड पॉइंट था वही वाला, owing to huge dependence on rainfall. क्यों ये मैंने आपको बताया कि अनसर्टेनिटी की डिग्री इतनी हाई क्यों थी, क्योंकि हम मोस्टली किस पे डिपेंड करते थे, रेनफॉल पे डिपेंड करते थे। Third is dominance of subsistence farming, ठीक है, हम सिर्फ खुद के सर्वाइवल के लिए खेती किया करते थे। Fourth is small and fragmented land holdings, ठीक है। तो ये तो चार ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि बैकवर्डनेस को शो करते हैं। फिर स्टेग्नेशन, मतलब स्टेग्नेशन यानी कि नो ग्रोथ या फिर लेस ग्रोथ। तो स्टेग्नेशन को कौन कौन से पॉइंट शो करते हैं? Gulf between the owner of the soil and the tillers of the soil, land revenue system जो कि जमींदारी सिस्टम होता है आपका, और third is forced commercialisation of agriculture. ठीक है, तो ये सात पॉइंट्स अपन ने यहाँ पे पढ़े हैं। सात पॉइंट्स को दो पार्ट्स में डिवाइड किया है, कुछ बैकवर्ड के अंदर आएंगे और कुछ स्टेगनेंट के अंदर आएंगे। और अगर आपको क्वेश्चन के अंदर बैकवर्ड या स्टेगनेंट स्पेसिफाई स्पेसिफिकली नहीं पूछा जाए तो आपको सातों ही वहां पे मेंशन करने हैं, मेक श्योर। ठीक है, बहुत ज्यादा टफ नहीं है, बिल्कुल लॉजिक के साथ में इनको लर्न करके और अच्छे से समझ के अगर आप इनको अपने दिमाग में बिठाओगे, नोटबुक में नोट डाउन करोगे तो आपको लंबे समय तक ये याद रह जाएंगे। ठीक है, तो बहुत ही आसान सा हमारा आज का ये टॉपिक था जिसके अंदर अपन ने एग्रीकल्चर को कवर किया है। I hope कि बच्चों आपको आज का ये टॉपिक काफी अच्छे से समझ में आ गया होगा। कहीं पे कोई भी डाउट है तो बिल्कुल भी फिक्र करनी नहीं है, कमेंट सेक्शन में मुझसे अपना डाउट तुम आसानी से पूछ सकते हो।
आज का ये वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर बताना कमेंट सेक्शन में। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना अपने फ्रेंड्स के साथ में, अपने क्लासमेट्स के साथ में, इस वीडियो को शेयर करना और आगे जो हमने वीडियो देखे हैं, बनाए हैं, उनको भी शेयर करिएगा जरूर। और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि आगे आने वाले जो वीडियोस हैं इस चैप्टर से रिलेटेड वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। Okay, thank you so much.